पहला सामुएल अध्याय दो वचन तीस से हम पढ़ेंगे आपके लिए। हालेलुया। वहां पढ़ेंगे जल्दी से पहला सामुएल दो का तीस, और वहां ध्यान से आप इसे नोटिस करेंगे कि प्रभु आपसे आखिर चाहता क्या है। इसलिए इस्राएल के परमेश्वर यहोवा की ये वाणी है, ये मेरी वाणी नहीं, ये उसकी वाणी है जो आपको छुटकारा देगा, कि मैंने कहा तो था कि तेरा घराना और तेरा मूल पुरुष का घराना मेरे सामने सदैव चला करेगा, परंतु अब यहोवा की वाणी यह है कि यह बात मुझसे दूर हो, क्योंकि जो मेरा आदर करे, जो मेरा आदर करे उनका आदर करूंगा, जो मुझे तुच्छ जाने वो छोटे समझे जाएंगे। परमेश्वर क्या कह रहा है? हाँ, कह रहा है कि जो मेरा आदर करे मैं उनका आदर करूंगा, और जो मेरे वचन को, जो मेरे वचन को तुच्छ जाने मैं उसे तुच्छ समझूंगा करके प्रभु कह रहा है। इसका मतलब क्या है कि परमेश्वर आप में काम तब कर सकता है जब आपके परिवार में परमेश्वर का आदर होता हो। अब ऐसा नहीं कि चार लोग हैं, दो लोग आदर करते हैं, दो लोग नहीं करते हैं तो उसका महिमा नहीं देखोगे, ऐसा नहीं है। जो उसका आदर कर रहा है वहां उसकी महिमा प्रकट होगी। आमीन। यदि चार लोग हैं, दो आदर नहीं कर पा रहे हैं, दो आदर कर रहे हैं, तो वो दो व्यक्ति उस परमेश्वर की महिमा को अवश्य देखेंगे। तो जो चीजें आप में सौंपी जा रही हैं वो क्या है? वो एक ऐसी बहुमूल्य चीज है जो आपकी जिंदगी से, जो एक शैतान ने या संसार की ओर से जो आप में एक जंग लगा है, एक दूषित आत्मा ने आपके पूरे आत्मिक या व्यवहारिक जीवन को बिगाड़ के रख दिया है, वहां पर वो अपनी चमक देना चाहता है, अपना बल देना चाहता है, अपनी उपस्थिति देना चाहता है, अपना जजमेंट करना चाहता है। ये तब है क्या उसका आदर आप में है? एक बार आत्मा में झांक कर देख लेना, हे प्रभु क्या मैं तेरा आदर कर पा रहा हूं कि नहीं? हे प्रभु आपने कहा है सुबह उठकर तू मुझे स्मरण कर, क्या मैं सुबह उठकर तुझे प्रार्थना कर पा रहा हूं? हे यीशु पिता, आपने मुझे जो वचन सौंपे हैं प्रभु, मैं उस वचन को कहां तक पूरा कर पा रहा हूं? नहीं कर पा रहा हूं तो हे प्रभु मुझे बल दे। आप में वो क्या करना चाहता है?
वचन का आदर जहां पे है वहां पर उसका महिमा है। जहां पर परमेश्वर के वचन का आदर होता है वहां पर परमेश्वर का बल होता है। आमीन, हालेलुया। बातों को समझ रहे हैं कि नहीं? अब्राहम को परमेश्वर ने कहा कि तू इधर से निकल ले, अब अब मैं तुझे एक ऐसा देश में लेके चलूंगा जिसे तू अभी जानता नहीं है। और जैसे ही वो परमेश्वर की बातों को सुनता है और वो परमेश्वर की बातों को पूरा करते हुए, आज्ञाओं को पूरा करते हुए आगे निकल जाता है, वो प्रभु के वचन को मानता है। और जब वो प्रभु का वचन मानता है, बाइबल कहता है अब्राहम आशीषित हुआ। उसके बाद उसके आने वाली पीढ़ियां, इसहाक भी परमेश्वर का वचन मानते हैं और सूखे टाइम में सौ गुना फल लाने वाले व्यक्ति बन जाते हैं। कान है तो सुन लें, सौ गुना सूखे टाइम में सौ गुना फल लाने वाले इसहाक बना। आमीन। उसी तरीके से याकूब ने भी परमेश्वर के वचन का सही अंगीकार किया और वो भी सौ प्रतिशत फल लाया कि नहीं लाया? आप जानते हैं कि अब्राहम ने परमेश्वर के वचन का क्या किया? आदर किया। मैं कह रहा हूं, जब आप परमेश्वर के वचन का जब आप आदर करते हैं, वो आपको चमकाता है। तो जब आपको चमकाए तो आपको भागना नहीं है, चमकना है। उदाहरण स्वरूप आपने कुम्हार को देखा है, जब वो मिट्टी के बर्तन बनाता है, आप जानते हैं कि उस मिट्टी को वो कितना क्रश करता है, हाँ, कितना चमकाता है उस मिट्टी को, उस मिट्टी से क्या-क्या चीजें, उस छोटे से कंकड़ को भी क्या करता है उसमें से, जब तक बाहर नहीं कर लेगा तब तक वो उस मिट्टी का आकार का, उस मिट्टी से कोई बर्तन नहीं बनाएगा। अगर आपको परमेश्वर का बर्तन बनना है तो परमेश्वर की मर्जी को अपनी जिंदगी में पूरा होने दो। चाहे आपको दर्द होता है, चाहे आपको तकलीफ होता है, उसकी मर्जी पूरी होने दो। वो आपको बेस्ट बना रहा है, वो आपको सही बर्तन बनाएगा और आप राजा के घर के लिए काम आएंगे yeshu mashi के नाम में। बताओ जरा, ऐसा बर्तन बनना पसंद है कि नहीं? आप देखते हो एक अच्छा सा सुराही बना दिया, एक अच्छा सा और भी बहुत अच्छे अच्छे कुम्हार ने बर्तन बना दिए, पर बर्तन बनने के पहले वो मिट्टी उठाई गई। जहां से मिट्टी उठाई जा रही है उस मिट्टी कुम्हार के घर आती है, उसको किस तरीके से वो मिट्टी के ऊपर क्या करता है, बेलन चला देता है। हाँ या ना? वो खत्म नहीं करता उसको, उसको वो शुद्ध करता है, उसको प्योर बना देता है। और मिट्टी ये नहीं कह सकती कुम्हार आप क्या कर रहे हैं। वो शांत और चुप बैठी रहती है और वो इंतजार करती है एक सुंदर पात्र बनने के लिए।
आपने जब सही अंगीकार यीशु मसीह का कर लिया है और आपके अंगीकार में किसी तरीके का व्यवधान नहीं है, आपके अंगीकार में किसी तरीके का पाप शामिल नहीं है, आपके अंगीकार में किसी तरीके की अशुद्धता शामिल नहीं है, आपके अंगीकार में किसी तरीके का व्यभिचार शामिल नहीं है, इंतजार करो, आप ऊंचा उठने जा रहे हो यीशु मसीह के नाम में। जल्दबाजी मत करो, आप ऊंचा उठने जा रहे हो यीशु के नाम में। हालेलुया। सीधा ये बात कह रहा है परमेश्वर, अगर आप मेरा आदर करेंगे हम आपका आदर करेंगे। आप मेरे वचन को तुच्छ जानते हैं, वो भी आपको तुच्छ समझता है। आपको बाइबल समझा रहा हूं, वचन कहता क्या है कि साउल, साउल ने परमेश्वर को क्या, परमेश्वर के आज्ञाओं को जब नहीं मानता है तो परमेश्वर ने साउल को राजा था उसे तुच्छ समझा। और जब परमेश्वर ने साउल को तुच्छ समझा, जो एक राजा था, क्षण भर में उसकी राज सत्ता छिन जाती है, क्योंकि जिसे परमेश्वर तुच्छ समझता है वहां पर परमेश्वर का बल नहीं होता, वहां पे शत्रु का बल काम करेगा। याद रखिए, आपको जो सौंपे जाते हैं, आपको हमेशा अपने आप को चैतन्य और अपने आप को सचेत रहना पड़ेगा। हे यीशु, क्या मैं आपका आदर कर पा रहा हूं? एक व्यक्ति के सामने, एक, एक गांव के सामने, एक शहर में, एक अधिकारी के सामने, क्या मैं आपका रिस्पेक्ट कर रहा हूं? क्या मैं आपका आदर कर रहा हूं? क्या मैं आपकी महिमा कर पा रहा हूं? जरूरी नहीं कि केवल आप अपने घर में उसको महिमा दें। आपकी महिमा तब और शक्तिशाली हो जाती है जब जो यीशु को नहीं जानता उसके सामने भी जब आप प्रभु को महिमा देते हो, वहां आपका कदर और बढ़ जाता है यीशु के नाम में। हालेलुया, आमीन। बातों को समझ रहे हैं कि नहीं? आप उसको कितना रिस्पेक्ट कर रहे हो, आप उसका कितना सम्मान कर रहे हो, अपने अंदर उसको कितना हॉनर दे रहे हो, वो किस तरीके से आप में काम करना चाहता है। बाइबल कहता है कि यीशु मसीह समझा रहे थे, प्रभु कह रहे थे, यदि तू मुझे भीड़ में अंगीकार करेगा, यदि तू मुझे सबके लोगों के सामने मुझे अपना प्रभु मानेगा, तब मैं जब स्वर्ग से आऊंगा तो अपने दूतों को आज्ञा दूंगा कि तुझे, तेरे लिए एक स्थान रहे। आमीन। वो आपको अपने हाथों से आपको आपके जीवन के लिए विशेष द्वार को खोल के रखेगा, क्योंकि आपने यीशु मसीह को गुप्त में नहीं रखा, आपने प्रभु को सोशली उसे आपने ग्रहण किया, यीशु मसीह को अपनी जिंदगी में जगह दिया, सामाजिक रूप से जगह दिया, आपको वो भी सामाजिक रूप से सम्मानित करेगा यीशु मसीह के नाम में।
आमीन। याद रखो कि कभी भी आप प्रभु को अपने अंदर छुपाओ मत। यदि आप उसे छुपाते हैं, आप उससे ज्यादा लाभ नहीं ले पाएंगे। परमेश्वर छुपने वाली चीज नहीं होती है। वो कोई सोना चांदी या कोई पेन या कलम या पैसा नहीं कि आप छुपा देंगे। वो सर्वशक्तिमान परमेश्वर है। आपका अंगीकार जितना विशाल है, आप उसे छुपाओ नहीं। याद रखो कि यीशु को अगर आप बाहरी तरीके से बोल पा रहे हो, वो आपको बाहरी तरीके से भी सम्मान देने वाला है। हालेलुया, आमीन, हालेलुया। बातों को समझ पा रहे हैं कि नहीं? समझ पा रहे कि नहीं? हम वो चीजें गुप्त में रह के नहीं हासिल कर सकते। परमेश्वर को भीड़ में भी उसे सही रूप में अंगीकार करना होगा। और जब आप उसे भीड़ में अंगीकार करते हो, जब आप उसे सोशल में रिस्पेक्ट करते हो, आदर करते हो, तो वो परमेश्वर भी आपको सोशल में सम्मानित करने वाला है यीशु मसीह के नाम में।
चर्च की सभी प्रार्थनाओं को और परमेश्वर के दास के द्वारा टीचिंग सुनने के लिए और अपडेट्स को जानने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को दबाएं ताकि जब भी लाइव प्रार्थना हो तो सबसे पहले आप देख सकें।